धाड है स्कोटी गाड है हमार किस्मे जी एने 707 में हूँ अच्छा तो क्या ध्यान डग रहे हो आप क्या ध्यान डगर हो इदर अब शिमेंट देख रहे हैं इधर धी चुरिया है पाइप है हमार फासर अच्छा तो फिर रहते कहां पर वाब रात को रात पर रेते जो रोड री माड़ी पकी आप अच्छ तो जंगल में प्र कैसे रह रह रहु हूँ आपको जंगली जानवर का डर नहीं लग रहा हूँ? स्कोटी सबर्ण वतल है अच्छा तो फिर आपको रहने रूंने का कोई इंतजाम नहीं है पहले जनाव गाडियां देते ते यह दो मीने जनाफ गाडियां है वही रोड़ बेटे रहो अच्छा ऐसे आप रोड़ पर र्च रहते हो रोड़ पे बैठे रहते हैं और जो यह समान इसकी रख वाली करते अच्छा और ड्यूटी कितने गंटे कर रहे हुआ जी अच्छा और सेलरी क्या दे रहे हैं आपको इसे पड़े हुए हमने ठेकदार को बोला ताओ कहता भी जिसने करना करो नहीं तो अपने घर चले जाओ अच्छा अच्छा एक मिने की रोक कभी 27 तारीकों देते कभी 26 तार अच्छा आपने बात नहीं कि इसके बारे में कि हमें कोई सुबीदा दो अगर रात को कुछ हो जाया आपको जंगली जानबर कोई अब आदमी यह बोलते कि तुम कंपनी के तुरू है हमें यही पता नहीं है क्या नहीं है कि छलो कोई नहीं कि आप रात को क्या कर रहे हैं गाड़ के नोपरी कर रहे बैँ अचा कब से करें जी होगे 6 मूने तो आप कोई व्योस्ता नहीं आप लोगों का पैसे जंगल में बेठे हुए दिश्ता यह ने पर दण भए जिरा नहीं है तो अिक है आपको डर नहीं तो आप कम्पनी को बोलो कि हमें परबंद करें कुछी बीची बोलते-बोलते कोई कुछ नहीं कर रहा है तो हम क्या करेंगे कल के लिए उननीसवीश कुछ हो जाए तो अमनीसवीश हो जाए हमार चो जान चली जाएगे अब वाकि क्या अपनी देख अंजी सर क्या कर रही हो आप यह पर अच्छा गार्ड है तो जंगल में जंगल में पड़े है क्या करना है पहले हमें सूविदा भी मिलती थी अच्छ तो आपने कंपनी वालों को नहीं बोला गाड़ी के लिए कंपनी वालों को बोल दिया सर लेकिन हमारी कोई सुनुए नहीं है कि किस बज़े से इनोंने गाड़िया पंद किये अच्छा तो आपकी ड्यूटी का टाइम क्या है सर अच्छा तो सेलरी क्या दे रहे हैं अच्छा तो आपने ठेकेदार से अपने बात की नहीं आपने खेकदार से बात कर लीजी दो तिन बार लेकिन खेकदार ये बोलता है अगर हम सेलरी पढ़ाने के लिए बोलते तो खेकदार बोलता है कि भी आप लोगों ने घर जाना है तो आप घर जा सकते हैं अच्छा उन मCAR झाना है तो आपने बाराँ